दोस्तों, घर में अगर Tile लगाने जा रहे हो तो ये वीडियो देख लेना, नहीं तो आपकी Tile थोड़े टाइम बाद दीवार से गिर सकती है, क्रैक आ सकते हैं, तो दिक्कतें आएंगी अगर सही से Tile नहीं लगवाओगे। तो ये वीडियो में मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा कि Tile लगाने से पहले करना क्या, ना आपका मिस्त्री करेगा ना ठेकेदार करेगा, आपको देखना पड़ेगा, उसको ये दस चीजें समझा दो, वो सही से Tile लगा देगा। तो सबसे पहली चीज होती है, कभी भी घर में सेरेमिक Tile लगवानी है, पहले तो आपको अंतर और पता होना चाहिए सेरेमिक और विट्रीफाइड में। सेरेमिक Tile हो गई जो हमारी मोस्टली मिट्टी रहती है, उसमें जो मिट्टी से बनती है। विट्रीफाइड हो गई वो आपको पीछे से व्हाइट कलर की दिखेगी और जब तोड़ोगे मार्बल की तरह रहेगी। जब सेरेमिक Tile को तोड़ोगे वो मिट्टी की तरह थोड़ी आपको लुक दे देगी, आपको आइडिया लग जाएगा। सेरेमिक Tile को हमेशा भिगो के रखो, जब भी वो यूज करनी है उससे पहले उसको पानी में डाल के रख देना है और फिर उसको दो घंटे बाद निकाल के फिर उसको यूज करना है। क्यों? इससे क्या होगा, जब आप उसको दीवार पे या नीचे लगाओगे, जो हमने सीमेंट यूज किया है वो सीमेंट को चूसेगा नहीं, उसका पानी नहीं सोखेगा। जब सीमेंट का पानी हमारी Tile सोख लेती है तो हमारा सीमेंट सिर्फ भूसा रह जाता है, उसमें कुछ नहीं शक्ति बची होती है, तो आपकी Tile निकल जाएगी बाद में। तो पहले उसको भिगोना है, फिर Tile लगानी है, आपका सीमेंट वो सीमेंट में से पानी वो सूखेगी नहीं और अच्छी Tile आपकी लगी रहेगी। ये चीज़ भी ध्यान देना ही देना है। और जब भी Tile लगाएं तो उसका जो मटीरियल होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या लगने वाला है हमारा सीमेंट। तो आपको फ्लोरिंग की Tile जो लगानी है वो सीमेंट और सैंड के साथ लगानी है, और दीवार की Tile हमेशा एडहेसिव से लगाना, Tile एडहेसिव से। ये मैं अभी आपको बोल देता हूं, अगर Tile एडहेसिव से नहीं लगाओगे और अगर पेंटेड वाल है, पहले से दीवार बनी हुई है, उस पर डायरेक्ट चिपका दोगे तो ऐसा कुछ हाल हो जाएगा। तो Tile एडहेसिव से और Tile लगाओ दीवार पे और पेंट को निकलवा के लगाओ। ये बात हो गई लगाने की। जब भी आप अपने घर में Tile लगाओ, जो नीचे हमारी Tile लगने वाली है, तीन से चार बैग सौ स्क्वायर फीट में लगते हैं। मतलब एग्जाम्पल समझ लो, एक स्क्वायर फीट में पॉइंट फोर बैग लगेंगे तो हजार स्क्वायर फीट होगा तो कुछ हमारे चालीस बैग सीमेंट के लगते हैं। अगर वो मिस्त्री जो आपको लगा रहा है वो चालीस बैग ही लगा रहा है तो अच्छे से Tile लगा रहा है, तीन से चार से ज़्यादा नहीं लगता है। देखो, कुछ ज़्यादा सीमेंट लगा के भी कुछ अच्छा नहीं है और कम लगा के भी नहीं। ज़्यादा लगाओगे तो वो क्या होता है, आपका सीमेंट जो होता है वो अकड़ता है और Tile को छोड़ देता है, वो भी सही नहीं है, क्योंकि उसमें हाइड्रेशन प्रोसेस जब ज़्यादा सीमेंट होगा, गर्मी ज़्यादा होगी तो Tile आपकी उखड़ जाएगी। कम लगाओगे तब भी वो निकल के उखड़ जाती है। तो ज़्यादा भी नहीं लगाना है, कम भी नहीं लगाना है, सौ स्क्वायर फीट में तीन से चार बैग लगेंगे आपके, ठीक है। ये चीज़ भी देख लेना। दूसरी चीज़, जब भी मिस्त्री Tile लगाए उसको देखना है कि वो कटिंग कैसी कर रहा है। आपकी Tile के अगर कोने टूट रहे हैं कटिंग करते टाइम, उसका पेंट निकल रहा है, तो वो अच्छा मिस्त्री नहीं है। ये होता है, वो क्या करते हैं, डुप्लीकेट ब्लेड यूज करते हैं। मतलब ब्लेड में उनका खर्चा किसका होता है, सिर्फ ब्लेड का, तो ब्लेड वो सस्ता वाला ले आते हैं। तो उनको हमेशा कहो डायमंड का ब्लेड यूज करना है। डायमंड कटिंग ब्लेड जो होता है वो अच्छे से Tile काटता है पूरी, उसमें ना कोने टूटेंगे ना पेंट निकलता है। तो उसको बोल देना है कि डायमंड कटिंग का ब्लेड यूज कर, तो उसको आइडिया लग जाएगा नहीं मालिक को कुछ पता है। नेक्स्ट चीज, जब भी Tile लगाए वो तो आपको थोड़ा ध्यान देते रहना है। जब भी बाथरूम की Tile लगाए तो देखना है कि स्लोप प्रॉपर है कि नहीं, क्योंकि बाद में अगर दिक्कत आए तो इतना खर्चा करके अगर आपका पानी रुकता है, और जो सबसे ज़्यादा आपने देखा होगा बाथरूम की टाइलों पे दाग होते हैं, निशान पड़ गए होते हैं, किस कारण? क्योंकि वो पानी वहां रुकता है। हमने सेरेमिक Tile यूज़ की होती है दीवार पे या फ्लोरिंग पे, तो वो क्या करती हैं, पानी सोख लेती हैं। जैसे जितना पानी रुकेगा वो पानी कहाँ जाएगा, वो सोख लेंगी और उससे दाग बढ़ने लग पड़ते हैं, स्टैंड बढ़ने लग पड़ते हैं। तो उसको बोल देना है किचन में, बाथरूम में, टॉयलेट में प्रॉपर से स्लोप होनी चाहिए। और साथ में साथ में एक टिप्स दे दूं बाथरूम के लिए, वहां पे ड्रेन चैनल आजकल बहुत ट्रेंडिंग में है, ड्रेन चैनल लगाओ, बहुत सुंदर दिखते हैं। एक Tile का ऊपर Tile का पीस आ जाएगा, नीचे ड्रेन चैनल रहेंगे, ड्रेन चैनल आप नीचे करके लगाओगे और सारा पानी अंदर चला जाता है। ड्रेन चैनल का ये फायदा है कि उसको Tile से आप उसको आधा इंच, दो एक इंच तक नीचे कर सकते हो, ऊपर Tile का पीस आ जाएगा आठ एम एम या बारह एम एम का, तो वो बराबर दिखेगा। तो ड्रेन चैनल मस्ट मस्ट लगाओ, जो जाली हमारी होती है, जाली की जगह ड्रेन चैनल एक नया लुक भी है और अच्छा भी दिखेगा, ये चीज भी ध्यान रखना। और साथ ही साथ एक चीज ध्यान रखो, जब भी Tile लगवानी है प्रॉपर देखो, वो ब्लेम क्या डालते हैं, मैंने मोस्टली देखे जो, जो अच्छे कॉन्ट्रैक्टर, जो अच्छे मिस्त्री नहीं होते हैं, जब उनकी Tile उबड़ खाबड़ लग जाती है, जहाँ चारों कोने नहीं मिलते, बेंड नहीं मिलते हैं, तो वो Tile पे ब्लेम डाल देते हैं कि Tile बेंड थी। आजकल लंबी लंबी Tile आ रही है, बेंड होती हैं, होती हैं थोड़ी बहुत, इतना ज़्यादा बेंड थोड़े होता है कि इतना ज़्यादा ऊपर नीचे रह जाए। एक अच्छा एक्सपीरियंस मिस्त्री उनको भी मिला देता है अगर Tile बेंड भी हो। तो ये दो Tile, दो मिस्त्री लेना है, एक्सपीरियंस, एक एक्सपीरियंस वाला, एक अनएक्सपीरियंस, दोनों को सेम Tile देना। एक्सपीरियंस वाला वो चारों कोने मिला के दिखा देगा, अनएक्सपीरियंस वाला नहीं मिला पाएगा, तो उसका कोई दिक्कत नहीं होता है बेंड का। अच्छे से कोने चारों मिले हैं तो वो अच्छा मिस्त्री है, उसको अच्छे से पैसे दे दो, कोई दिक्कत नहीं है। और जहां आपको मिस्त्री बोलता है कि बेंड है तो हम देते हैं वहां पे ग्रूव, ठीक है, तीन से चार एम एम का या दो से तीन एम एम का ग्रूव दे रहे हैं Tile के बीच का। किस लिए दे रहे हैं कि हमारा बेंड नहीं दिखे। अगर ग्रूव देने के बाद भी बेंड दिख रहा है तो वो मिस्त्री बेकार है। तो ग्रूव दो, जहां Tile जो बड़े बड़े पीसीस आते हैं दो बाई चार के या उससे भी बड़े बड़े आजकल प्लैंक आ रहे हैं, तो उनको ग्रूव दे के अच्छे से बिठा दो, वो चीज़ भी आपको चेक कर देनी है। और जब आपकी Tile लग जाए, पैसे देने से पहले साउंड चेक कर लो, मतलब उसको Tile को बजा के देख लो। हर जगह देखो, जहां अच्छे से सीमेंट लगा होगा वो साउंड अलग होगी, जहां खाली होगा साउंड अलग होगी। जहां खाली होगा उसको बताओ ये खाली क्यों है, तो उसको उस हिसाब से पैसे कटिंग आप कर सकते हो, जहां उसको बता सकते हो इसका क्या करूं अभी, क्योंकि जब एक बार Tile लगी होती है कुछ होता नहीं है। तो एक कमरे की Tile लग जाए उसको चेक कर लो, अगर कुछ गड़बड़ मिलती है तो बाकी कमरे के लिए दूसरा मिस्त्री ले आओ, नहीं तो वो हर जगह यही हाल करेगा। जब साउंड जहां बजती है थोड़ा भी जोर से पांव रखोगे वो टूट जाएगी।
जब ग्राउट करना है, जब हमने जो स्पेसर छोड़ा था, ठीक है, ग्रुप छोड़ा था बीच में, दोनों Tile के बीच में स्पेसर छोड़ा था, ठीक है, स्पेसर में आपको क्या करना है, स्पेसर में आपको ग्राउट जब करनी है तो सिंपल ग्राउट भी आप कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि सस्ते में काम अगर हमें करना है सिंपल ग्राउट करो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसमें हार्डनर मिला लो। ग्राउट प्लस हार्डनर मिलाओगे तो उसकी लाइफ अच्छे से रहेगी। सिर्फ आप वाइट सीमेंट कर दोगे तो वो थोड़े टाइम बाद निकल जाएगा। अगर बजट का कोई इशू नहीं है तो जो इपॉक्सी ग्राउट आजकल आती हैं, इपॉक्सी ग्राउट एक बार करवाई होगी कोई दिक्कत नहीं आएगी, वो निकलेगी नहीं। वाइट सीमेंट करवाओगे तो वो दिक्कत रहने ही वाली है। जैसे ही हमारा Tile का काम कंप्लीट हो जाता है, जो हमारी स्कर्टिंग भी लगाई होती है, उस स्कर्टिंग का ऊपर सीमेंट देख रहे होते हो आप, तो वो क्या हो गया, फट गया होता है। वो क्यों फटता है? क्योंकि हमारा ठेकेदार क्यूरिंग नहीं करता है। जब भी स्कर्टिंग हमें लगवानी है, जिस दिन स्कर्टिंग लगे दूसरे दिन उसको पानी पिलाओ अच्छे से, गीले कपड़े से पिला दो या थोड़ा थोड़ा जग के साथ पानी फेंक दो तो आपकी स्कर्टिंग अच्छे से चिपक जाएगी, नहीं तो वो गिर जाएगी। और साथ ही साथ जब पूरा Tile का काम खत्म हो जाता है तो उसको पानी पिलाओ थोड़ा, मतलब आ, इतना ज़्यादा पानी भी नहीं, क्योंकि दीवार को लगता है बाद में, वो भी मैंने इशू देखा है कि एक एक फुट तक हमारा डैम्पनेस हो जाती है, क्योंकि ईंट पानी खींच लेती है। तो आपको थोड़ा थोड़ा पानी पिलाना है और वाइपर से साफ कर देना, एक दो दिन वो करो। तो उसके बाद केमिकल के साथ पूरा क्लीनिंग करवा लो अच्छे से। केमिकल आते हैं Tile, जो भी स्टेन लगे होते हैं काम के दौरान ये वो, तो वो लगा के अच्छे से क्लीन करवा लो। ये बात आपको पहले करनी पड़ेगी Tile लगवाने से पहले। और मैं हमेशा ये कहता हूँ, जब भी Tile लगवानी है मिस्त्री से अच्छे से बात करनी है, उसको बचाना है कि चौदह से पंद्रह रुपये पर स्क्वायर फीट ले रहे हो, क्या क्या काम करके दोगे। स्कर्टिंग का अलग, कुछ बोलते हैं कि विंडो का अलग ले लेंगे, दीवार पे लगाने का अलग, बड़ी Tile होगी अलग। तो ये पहले बात उससे क्लियर कर देना है कि चौदह से पंद्रह रुपये पर स्क्वायर फीट हम रेट दे रहे हैं, उसमें क्या क्या करके दोगे, क्लीनिंग करके दोगे, नहीं करते दोगे, ये सब चीज़ें क्लीन कर, क्लियर कर लेनी है। और साथ ही साथ अरे बिल बनाना सीखो। मैं पहली वीडियो में बोला था बिल बनाना सीख लो, कुछ नहीं है। जो स्कर्टिंग होती है, जो खड़ी होती है हमारी छः इंच सात इंच की स्कर्टिंग लगाते हैं, जैसे सामने देख रहे हो, इसको लंबाई में नाप लेना है, मतलब रनिंग मीटर में कमरे के चारों तरफ सीधा सीधा नापते जाओ, चालीस आर रनिंग फुट होती है तो इसका अलग रेट भी दे सकते हो, सेम रेट है भले, तो ये अलग से, और जो कमरा होगा वो लंबाई चौड़ाई को मल्टीप्लाई कर लो, मतलब 10 फुट ऐसे है, 10 फुट ऐसे है, 10 बाई 10 सौ स्क्वायर फीट ये हो गया, 40 बहुत ही 140 रुपये पर स्क्वायर फीट हो गया, मल्टीप्लाई कर दो, 15 रुपये रेट की है तो आपको मिल जाएगा आपका कितना खर्चा आने वाला है। बिल बनाओ, क्योंकि बिल में वो आपको कंफ्यूज कर सकते हैं आपके मिस्त्री, तो बिल बनाना आपको आना ही आना चाहिए और मिस्त्री का पुराना काम मस्ट देखना, तभी अच्छे से Tile लगवा पाओगे। तो ये चीज़ें होती है, पहले मिस्त्री चूज़ करना है। अगर Tile लेना, Tile कैसे लेनी है वो मैं पहले बता चुका हूँ आपको, Tile खरीदते समय क्या ध्यान देना है वो डिस्क्रिप्शन में वीडियो रहेगी, वो देख लेना। उसके बाद मिस्त्री चूज़ कर लो अच्छे से, मिस्त्री अच्छे से चूज़ करोगे अच्छे से Tile लगेगी, उसकी लाइफ भी रहेगी और देखने में भी अच्छी लगेगी।